मोहन तिवारी और आप देख रहे हैं चक दे cricket. चलिए बढ़ते हैं cricket से जुड़ी आज की प्रमुख 11 खबरों की ओर। संन्यास की खबरों के बीच Dhoni ने शुरू किया अभ्यास। bcci के केंद्रीय अनुबंध से बाहर होने के बाद पूर्व कप्तान MS Dhoni की संन्यास की खबरें तेज हो गई हैं, लेकिन एक तरफ Dhoni हैं जो कुछ कहने से ज्यादा अपने खेलने पर भरोसा दिखा रहे हैं। तमाम कयासों के बीच Dhoni घरेलू टीम झारखंड के साथ अभ्यास करते नजर आए और ये कहा जा रहा है कि वे अब प्रतिदिन अभ्यास करते नजर आएंगे। हो सकता है कि Dhoni ने आईपीएल को लेकर अभ्यास शुरू किया हो, लेकिन उनके अभ्यास को देख उनके फैंस को शायद थोड़ी उम्मीद जगी है कि वे भारत के लिए फिर से खेलते नजर आ जाएं। Dhoni को सालाना केंद्रीय अनुबंध से बाहर करने पर bcci ने रखी अपनी बात। bcci द्वारा Dhoni को केंद्रीय अनुबंध से बाहर रखे जाने पर अब bcci ने इस पर अपनी प्रतिक्रिया दी है। bcci के एक अधिकारी ने कहा कि Dhoni को अनुबंध से बाहर करना Dhoni के लिए कोई सरप्राइज बात नहीं थी, क्योंकि Dhoni को इस बात की जानकारी दे दी गई थी। अधिकारी ने कहा कि Dhoni को इसलिए इस अनुबंध में शामिल नहीं किया गया क्योंकि वे इस अनुबंध में रहने के मानक को पूरा नहीं कर रहे थे। इस अनुबंध में बने रहने के लिए आवश्यक है कि आपने भारत के लिए कम से कम 3 टेस्ट या फिर 8 वनडे या इतने ही T20 matches खेले हों। लेकिन Dhoni विश्व कप सेमीफाइनल के बाद से ही cricket से दूर थे। bcci अधिकारी ने कहा कि अगर Dhoni भविष्य में भारत के लिए cricket खेलते हैं तो वो स्वतः ही इस अनुबंध से जुड़ जाएंगे। आईसीसी द्वारा मिले अवार्ड को DeepakChahar ने किया पिता को समर्पित। बहुत कम समय में भारतीय टीम में अपना नाम बना चुके तेज गेंदबाज DeepakChahar को आईसीसी ने T20 performer of the year का अवार्ड दिया। उन्हें यह अवार्ड नागपुर में बांग्लादेश के खिलाफ T20 match में 3.2 ओवर में 7 रन देकर हैट्रिक सहित 6 विकेट लेने के लिए दिया गया। अवार्ड मिलने पर दीपक का कहना है कि देश के करोड़ों लोगों की दुआएं और पिता लोकेंद्र सिंह चाहर के त्याग से आज उन्हें यह मुकाम मिला है, जिसे पाना किसी भी क्रिकेटर के लिए एक बड़ा सपना होता है। उन्होंने कहा कि मेरे साथ मेरे cricket को मजबूत बनाने के लिए मेरे पिता ने बहुत पसीना बहाया है, इसलिए यह अवार्ड मैं उन्हें ही समर्पित करता हूं। विजय हजारे के नाम है इंडिया के लिए टेस्ट में सबसे पहले 1000 रन बनाने का रिकॉर्ड। विजय हजारे भारत के लिए सबसे बेहतरीन क्रिकेटरों में से एक रहे हैं। वैसे तो उनके नाम कई सारे रिकॉर्ड हैं, लेकिन भारत के लिए टेस्ट में सबसे पहले 1000 रन बनाने वाला रिकॉर्ड उनकी नज़र में सबसे खास था। उन्होंने भारत के लिए 30 टेस्ट मैचेस खेले, जिसमें लगभग 48 की औसत से 2192 रन बनाए एवं इस दौरान 7 शतक और 9 अर्धशतक भी उन्होंने लगाए। इनके नाम घरेलू cricket में सबसे पहले तिहरा शतक लगाने का भी रिकॉर्ड है, जो उन्होंने 1939 से 40 में महाराष्ट्र से खेलते हुए पूना के खिलाफ लगाया था। हरभजन का बड़ा बयान, कहा Dhoni अब नहीं खेल सकते भारत के लिए। bcci के सालाना कॉन्ट्रैक्ट से Mahendra Singh Dhoni का नाम बाहर होने के बाद टीम इंडिया के स्पिनर और आईपीएल में Dhoni की टीम चेन्नई सुपर किंग्स से खेलने वाले हरभजन सिंह को लगता है कि Dhoni ने Bharat के लिए अपना आखिरी मैच खेल लिया है। हरभजन सिंह ने कहा कि MS Dhoni का करियर शायद समाप्त हो गया है। उन्होंने कहा कि उनको सुनने में आया है कि विश्व कप भारत के लिए उनका अंतिम टूर्नामेंट था, इसके बाद वह फिर से भारत के लिए नहीं खेलेंगे। उन्होंने काफ़ी समय पहले अपना मन बना लिया था और यही कारण है कि उन्होंने खुद को अभी तक टीम के लिए उपलब्ध नहीं कराया है। हरभजन से जब पूछा गया कि क्या टीम इंडिया उन्हें मिस कर रही है, तो हरभजन ने कहा कि अब तक जो मैचेस हुए हैं उसे देखकर तो नहीं लगता कि भारत को अब उनकी कोई ज़रूरत है। bcci ने महिला क्रिकेटरों की भी सालाना अनुबंध की सूची जारी की। मिताली का हुआ डिमोशन। पुरुष क्रिकेटरों की सालाना सूची में धोनी को बाहर करने के बाद bcci ने महिला क्रिकेटरों की सूची में एक बड़ा बदलाव किया है। दुनिया की सबसे सफल बल्लेबाज एवं वनडे टीम की कप्तान मिताली राज को इस सूची में बड़ा झटका दिया गया है। bcci के इस सूची में 3 वर्ग हैं, जिसमें ग्रेड ए की अनुबंध राशि 50 लाख रुपए है, ग्रेड बी के लिए राशि 30 लाख और ग्रेड सी के लिए 10 लाख रुपए है। पहले मिताली ग्रेड ए में थी, लेकिन अब उनको ग्रेड बी में डाल दिया गया है। वहीं हाल में टीम के लिए डेब्यू करने वाली शेफाली वर्मा को उनके बेहतरीन प्रदर्शन का इनाम मिला है और उन्हें पहली बार bcci के अनुबंध में शामिल किया गया है। ग्रेड ए में जिसमें 50 लाख रुपए दिए जाते हैं, उनमें शामिल खिलाड़ियों के नाम है हरमनप्रीत कौर, स्मृति मंधाना और पूनम यादव। ग्रेड बी में जिसमें 30 लाख रुपए की सालाना राशि दी जाती है, उसमें शामिल है मिताली राज, झूलन गोस्वामी, एकता बिष्ट, राधा यादव, शिखा पांडे, दीप्ति शर्मा, जेमिमा रोड्रिक्स और तानिया भाटिया। ग्रेड सी जिसमें 10 लाख रुपए की सालाना राशि दी जाती है, उसमें शामिल है वेदा कृष्णमूर्ति, पूनम राउत, अनुजा पाटिल, मानसी जोशी, डी हेमलता, अरुंधति रेड्डी, राजेश्वरी गायकवाड़, पूजा वस्त्राकर, हरलीन देओल, प्रिया पुनिया और शेफाली वर्मा। पंत के चोटिल होने के बाद भी टीम में मौका नहीं मिलने से निराश संजू सैमसन ने दी प्रतिक्रिया। भारत के युवा विकेटकीपर बल्लेबाज संजू सैमसन टीम इंडिया में जगह न मिलने से निराश हैं। हाल ही में उन्हें काफी लंबे इंतजार के बाद श्रीलंका के खिलाफ आखिरी T20 match में खेलने का मौका मिला, जिसमें वो 2 गेंदों में 6 रन बनाकर आउट हो गए। उसके बाद ना ही उन्हें न्यूजीलैंड दौरे के लिए टीम में चुना गया और अब ऋषभ पंत चोटिल हो गए हैं तो भी उन्हें टीम में शामिल नहीं किया जा रहा है। इस चीज से परेशान होकर संजू सैमसन ने अपने ट्विटर अकाउंट पर एक ब्लैंक पोस्ट किया है, जिसमें उन्होंने सिर्फ एक कॉमा डाला है। उनके इस पोस्ट के बाद फैंस ने इसके अलग अलग मतलब निकाले हैं। कई फैंस ने उनका हौसला अफजाई भी किया है, तो कई फैंस ने उनके इस पोस्ट पर लिखा कि आपके साथ हो रहे अन्याय को हम समझ रहे हैं, हौसले बुलंद रखिए, हम आपके साथ हैं। भारत के लिए वनडे में सबसे तेज शतक बनाने वाले बल्लेबाज हैं कोहली। दुनिया के सबसे बेहतरीन क्लास बल्लेबाज एवं भारतीय कप्तान Virat kohli के नाम भारत के लिए वनडे में सबसे तेज शतक बनाने का रिकॉर्ड है। कोहली ने 2013 में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ जयपुर में 52 गेंदों में शतक ठोक यह उपलब्धि अपने नाम की थी। हालांकि विश्व cricket में सबसे तेज शतक बनाने का रिकॉर्ड दक्षिण अफ्रीका के 360 डिग्री प्लेयर कहे जाने वाले एबी डिविलियर्स के नाम है। उन्होंने 2015 में वेस्टइंडीज के खिलाफ 31 गेंदों में शतक बनाया था।
आयरलैंड और वेस्टइंडीज के मैच में बना एक नया विश्व रिकॉर्ड। आयरलैंड और वेस्टइंडीज के बीच हुए पहले T20 match में आयरलैंड ने दो बार के T20 champion West Indies के खिलाफ एक नया विश्व रिकॉर्ड बना दिया है। आयरलैंड ने T20 में पावर प्ले में सबसे ज्यादा रन बनाने का रिकॉर्ड बनाया है। आयरलैंड की टीम के सलामी बल्लेबाजों ने वेस्टइंडीज के खिलाफ पावर प्ले के 6 ओवर में बिना कोई विकेट खोए 93 रन बना दिए। T20 international cricket के इतिहास में कभी भी इतने रन पावर प्ले में नहीं बने थे। इससे पहले 91 रन पावर प्ले में T20 international match में आयरलैंड के ही खिलाफ नीदरलैंड की टीम ने साल 2014 के T20 world cup के दौरान बनाए थे। वहीं साल 2014 के वर्ल्ड T20 में इंग्लैंड के बल्लेबाज ने साउथ अफ्रीका के खिलाफ 89 रन बनाए थे। भुवनेश्वर की हुई सर्जरी, वहीं फिट हो चुके पृथ्वी शॉ न्यूजीलैंड दौरे के लिए हुए रवाना। भारतीय तेज गेंदबाज भुवनेश्वर कुमार की लंदन में स्पोर्ट्स हार्निया की सर्जरी सफल रूप से संपन्न हो गई। वह जल्द ही भारत लौटकर बेंगलुरु में रिहेबिलिटेशन से गुजरेंगे, जबकि युवा ओपनर पृथ्वी शॉ अपने कंधे की चोट से उबरकर भारत ए टीम से जुड़ने न्यूजीलैंड रवाना हो गए। पृथ्वी इस महीने के शुरू में कर्नाटक के खिलाफ रणजी मैच में क्षेत्ररक्षण करते समय मैदान पर गिरकर अपना बायां कंधा चोटिल कर बैठे थे और उनका न्यूजीलैंड दौरे में खेलना संदिग्ध नजर आ रहा था। लेकिन पृथ्वी इसके बाद बेंगलुरु में राष्ट्रीय cricket अकादमी में रिहैब से गुजरे और अब वो अपनी चोट से उबर चुके हैं और पृथ्वी भारत ए टीम के साथ जुड़ने के लिए न्यूजीलैंड रवाना भी हो गए हैं। अब इंग्लैंड में खेलते नजर आएंगे रविचंद्रन अश्विन। भारत के बेहतरीन स्पिनरों में से एक रविचंद्रन अश्विन काउंटी cricket में यॉर्कशायर के लिए खेलेंगे। शायद उन्हें यह बात समझ आ गई है कि उन्हें टीम इंडिया में सीमित ओवरों के सीरीज में अब जगह मिलना काफी मुश्किल है, इसलिए उन्होंने काउंटी cricket में यॉर्कशायर के लिए खेलना मुनासिब समझा। 33 वर्षीय अश्विन अगले सीजन में यॉर्कशायर के लिए कम से कम 8 मैच खेलेंगे। वह IPL के बाद यॉर्कशायर टीम से जुड़ेंगे। आप देख रहे हैं चक दे cricket. हम आशा करते हैं कि आपको cricket से जुड़ी आज की 11 खबरें पसंद आई होंगी। cricket से जुड़ी प्रतिदिन की खबरें एवं पल पल के अपडेट के लिए हमारे चैनल चक दे cricket को सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक एवं शेयर जरूर करें तथा नोटिफिकेशन की घंटी भी जरूर दबाएं। धन्यवाद।